जय हिंद students, I am Prathamesh Chiranjani, your polity mentor. I hope आप सभी की प्रिपरेशन एग्जामिनेशन की बहुत अच्छी चल रही होगी। देखिए, जैसे जैसे एग्जामिनेशन पास आता है वैसे वैसे आप एक प्रेशर फील कर रहे होंगे कि क्या एग्जामिनेशन के अंदर मैं अच्छा परफॉर्म कर पाऊंगा, नहीं कर पाऊंगा। याद रखिएगा, आपको इस पूरे फेज के अंदर प्रेशर फील नहीं करना है, because आप जितना ज़्यादा प्रेशर में रहते हैं उतनी कम आप पढ़ाई कर पाते हैं। इस बात को समझिएगा। That's why pressure मत लीजिए, चीज़ों को ध्यान से समझिए और समझने के बाद आप जितना भी पढ़ते हैं उसको सही तरीके से रिवीजन कीजिए, because जो रिवीजन करता है वो इस एग्जाम में सक्सेसफुल हो जाता है। चलिए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। आज जो टॉपिक हम पढ़ने वाले हैं लेक्चर नंबर थर्टीन है ये polity का। लगभग बहुत सारे टॉपिक्स हमने कंप्लीट कर लिए हैं और अब आगे भी कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बचे हैं। अब ये जो टॉपिक है लेक्चर नंबर थर्टीन के अंदर, इसमें हम supreme court के बारे में पढ़ेंगे, हाई कोर्ट्स के बारे में पढ़ेंगे और इसके अलावा जितने भी हमारे इंपॉर्टेंट गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, इसमें से कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज भी हैं, उनके बारे में हम पढ़ेंगे। यहाँ पर हम इलेक्शन कमीशन के बारे में पढ़ने वाले हैं, इलेक्शन कमीशन के साथ साथ S T, S C commission, OBC commission, finance commission के बारे में पढ़ेंगे और कुछ इंपॉर्टेंट पोस्ट है जिससे हर साल यूपीएससी क्वेश्चन पूछता है, जैसे attorney general of India, solicitor general of India और साथ ही साथ एडवोकेट जनरल ऑफ इंडिया। ये सारी पोस्ट जो है वो लॉ से जुड़ी हुई है, जुडिशरी से जुड़ी हुई है। That's why हम इनके बारे में भी जानेंगे। तो चलिए आज का लेक्चर शुरू करते हैं हमारा, जो कि supreme court and high court and जितने भी इंपॉर्टेंट बॉडीज है उसके बारे में हम जानेंगे। सबसे पहले हम supreme court के बारे में जानेंगे, उसके बाद हाई कोर्ट्स के बारे में जानेंगे कि हाई कोर्ट्स क्या होते हैं, किस तरीके से रहते हैं, और नेक्स्ट लास्ट में हम जो है जितनी भी ऑल हमारी कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज थी, जैसे कि हम यूपीएससी के बारे में जानेंगे, यूपीएससी के साथ साथ हम जो स्टेट पीसीएस होता है उसके बारे में जानेंगे, जेपीएससी के बारे में जानेंगे, जॉइंट पब्लिक सर्विस कमीशन जिसे कहा जाता है। काफी डिटेल में हम चीजों को समझेंगे। देखिए एक्चुअली होता क्या है कि जैसे जैसे एग्जामिनेशन का पैटर्न थोड़ा सा चेंज होता जाता है, टाइम टू टाइम क्या होता है कि यूपीएससी थोड़े से क्वेश्चन अलग पूछता है, कई बार एक अलग टॉपिक से क्वेश्चन पूछ लेता है, कई बार किसी और टॉपिक से पूछ लेता है। अब आपका सिनेरियो ये है कि कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, आप सभी समझते हैं कि टाइम टू टाइम कंपटीशन बढ़ता जा रहा है, वैकेंसीज कम होती हैं और एप्लीकेशन करने वाले ज़्यादा होते हैं और कंपटीशन लगातार बढ़ता जा रहा है। That's why हम कोई भी टॉपिक को रिमूव नहीं कर सकते, छोड़ नहीं सकते, हमको सभी ठीक से पढ़ना पड़ेगा, because we don't knew कि किस टॉपिक से कौन सा क्वेश्चन आ जाए। इसलिए आज हम सारे टॉपिक्स को ही अच्छे से कवर करेंगे और polity इस तरीके से पढ़ेंगे कि CDS क्या, कोई भी एग्जामिनेशन हो, हर क्वेश्चन हमारा सही जाए। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे हमारे supreme court के बारे में। Supreme court क्या है? Supreme court हमारी जुडिशरी सिस्टम के अंदर सबसे एपेक्स के ऊपर होता है। सबसे बड़ी चीज हमारे यहाँ पर हमारी जुडिशरी में क्या है, वो supreme court है। अब ये कैसे? देखिए हमारे देश के अंदर कई तरह के कोर्ट्स होते हैं, जैसे सबॉर्डिनेट कोर्ट्स हो गए, सबॉर्डिनेट कोर्ट्स के ऊपर होते हैं हाई कोर्ट्स, हाई कोर्ट्स के जो सबसे ऊपर होता है वो क्या होता है, हमारा supreme court होता है। और हमारी इंडियन जुडिशरी के अंदर ये चीज सबसे अच्छी है कि हमारी पूरी इंडियन जुडिशरी ऑटोनोमस बॉडी है, मतलब वो सरकार के कहने पर या सरकार के प्रेशर में काम नहीं करती, जो उन्हें ठीक लगता है अपने हिसाब से वो काम करती है।
दूसरी चीज, जजेस के अपॉइंटमेंट से लेकर सीजीआई के अपॉइंटमेंट तक गवर्नमेंट का कोई भी इंटरफेरेंस इसमें नहीं होता है। इसी कारण हम ये कहते हैं कि हमारी जो जुडिशरी है वो एक एपेक्स बॉडी है और उसके ऊपर किसी भी तरह की सरकार का, गवर्नमेंट का कोई भी प्रेशर नहीं होता है। आप लोगों ने कई बार ये फील किया होगा कि कई केसेस ऐसे होते हैं जहां पर हमारी जो जुडिशरी है वो गवर्नमेंट को इंस्ट्रक्शंस देती है, गवर्नमेंट को डायरेक्शंस देती है कि आप ये सही नहीं कर रहे हैं, आपको इस चीज़ को सही करना चाहिए। तो आइए जुडिशरी के बारे में हम पढ़ते हैं। जब भी इंडियन जुडिशरी की बात की जाएगी तो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से आपको क्या-क्या पढ़ना है। आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से दो एपेक्स ऑर्गेनाइजेशन इसमें इंपॉर्टेंट हो जाती है। सबसे पहले आपकी होती है supreme court, जो कि जुडिशरी में, न्याय में सबसे ऊपर होता है, और उसके नीचे होता है हर राज्य के अंदर होने वाला High Court. हालांकि हर राज्य में नहीं होता है, दो राज्यों का एक High Court भी हो सकता है, दो स्टेट्स का एक High Court भी हो सकता है। ये कौन से अमेंडमेंट में बताया है मैंने? सेवन कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट, सातवां संवैधानिक संशोधन के अंदर ये चीज कह दी गई थी कि दो स्टेट्स का एक High Court भी हो सकता है, कॉमन High Court भी हो सकता है, एक स्टेट और एक यूनियन टेरिटरी, इनका भी एक कॉमन High Court हो सकता है। दूसरी बात, हमारा जो supreme court होते हैं, हमारी जो जुडिशरी होती है, दीज आर द इंटरप्रिटेटर. याद रखिएगा संविधान के अंदर क्या लिखा है, इसको इंटरप्रेट करने का जो राइट दिया गया है वो किसको दिया गया है? Supreme court और हाई कोर्ट्स को ही दिया गया है। तो हमारा जो supreme court है, हमारी जो जुडिशरी है बेसिकली, वो interpretator of the Indian constitution है कि भारतीय संविधान में लिखा क्या है, किसी आर्टिकल का बेसिकली मतलब क्या है। जैसे कि आर्टिकल 21 के बारे में मैंने आपको बताया था जो कि राइट टू लाइफ की बात करता है। आर्टिकल 21 एक ऐसा आर्टिकल है भारतीय संविधान का जिसको सबसे ज्यादा बार supreme court ने इंटरप्रेट किया है, हाई कोर्ट ने भी इसे कई बार इंटरप्रेट किया है। तो हमारे संविधान का जो इंटरप्रेटर है, नोट कर लीजिएगा, बहुत बार मैंने आपको काफी डिटेल में बताया कि संविधान का जो इंटरप्रेटर है वो याद रखिएगा वो कौन है, हमारा जुडिशियल बॉडी है, हमारा supreme court है। तो ये कई बार एग्जामिनेशंस के अंदर आपसे पूछा भी जा सकता है और आपको ध्यान भी रखना है कि संविधान में किसी शब्द का मतलब क्या है, ये कौन बताएगा, ये हमारी जुडिशरी बता सकती है, पार्लियामेंट नहीं बता सकती है। आगे चलिए आगे स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आगे हम बात करेंगे हमारे supreme court की। नाम से क्लियर हो रहा है supreme court, this is the apex court of appeal, मतलब आप जहां पर सबसे ऊपर जाके अपील कर सकते हैं। मान लीजिए आपका कोई केस है वो किसी सबॉर्डिनेट कोर्ट के अंदर चल रहा था, वहां पर आप केस हार जाते हैं, उसके बाद आप अपील कहां करते हैं, आप अपील करते हैं High Court के अंदर। High Court के अंदर भी आप केस हार जाते हैं, उसके बाद आप सबसे ऊपर अपील कहां कर सकते हैं, supreme court में कर सकते हैं। Supreme court में अगर आप केस हार गए तो फिर आप कहीं अपील नहीं कर सकते। क्यों? Because supreme court is a apex court of appeal, वहां सबसे ऊपर का कोर्ट है जहां पर आप अपील कर सकते हैं। अब कुछ पॉइंट्स हैं, हम डिटेल में एक एक पॉइंट्स को समझते जाएंगे। The Supreme Court of India is the highest judicial court. जैसा कि मैंने आपको बताया कि हमारी जुडिशरी के अंदर हमारी न्याय व्यवस्था के अंदर सबसे एपेक्स कोर्ट जो है वो हमारा supreme court of इंडिया है and it is the final court of appeal. जैसा कि मैंने आपको बताया कि आप अंतिम रूप से जहां पर अपील कर सकते हैं, आपकी एप्लीकेशन अंतिम रूप से वहीं दायर हो सकती है। supreme court के ऊपर कुछ भी नहीं है। अब आप इनसे कुछ लोग कहेंगे कि सर supreme court के ऊपर क्या प्रेसिडेंट है, प्रेसिडेंट भी तो पार्डन करते हैं, वो पूरा सिनेरियो अलग हो जाता है। पर जब हम बात करते हैं नॉर्मल केसेस की, किसी क्रिमिनल केस की बात करें, किसी सिविल केस की बात करें, तो supreme court जो है वो एपेक्स के ऊपर होता है। अब संविधान से रिलेटेड कोई अगर मुद्दा है, कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर है, संविधान से रिलेटेड कोई मुद्दा है, तो उसमें सबसे ऊपर कौन होता है? उसमें सबसे ऊपर supreme court ही होता है। तो ये पॉइंट आपको याद रखना है। अगले पॉइंट की हम बात कर रहे हैं यहाँ पर, the highest constitutional court with the power of judicial review. Judicial review का पावर है हमारे supreme court के पास। जुडिशियल रिव्यू का क्या मतलब होता है? अगर हमारे देश की पार्लियामेंट ने कोई ऐसा कानून बना दिया जो कि हमारे फंडामेंटल राइट्स का वायलेशन कर रहा है या कॉन्स्टिट्यूशन के बेसिक फीचर का वायलेशन कर रहा है, संविधान के बेसिक फीचर को कहां बताया गया था, डॉक्ट्राइन ऑफ बेसिक फीचर को कहां डिस्क्राइब किया गया है? ये डिस्क्राइब किया गया है केशवानंद भारती केस में। मैंने काफी डिटेल में आपको इस चीज के बारे में बताया और आगे भी एक लेक्चर ऐसा होगा जिसमें हम जितने भी इंपॉर्टेंट केसेस हैं उनके बारे में जानेंगे, तो वहां पर आपको समझ में आ जाएगा, because CDS examination के अंदर कई केसेस से रिलेटेड क्वेश्चंस कई बार पूछे गए। Kesavananda Bharati case, Minerva Mill case, Golaknath case, तो इन सारे केसेस को हम समझेंगे, बहुत डिटेल में नहीं जाएंगे, बट जितना एग्जामिनेशन में आ सकता है उतना हम जरूर समझेंगे। नेक्स्ट पॉइंट के आगे हम बात करते हैं। इसके बाद it is the federal state and that a single and and the unified judiciary system with three tier structure, Supreme Court, high courts and subordinate courts. जैसे हमारे यहाँ पर हमारा जो स्टेट है वो एक फेडरल स्टेट है और हमारे यहाँ एक यूनिफाइड एक ही जुडिशियल सिस्टम है। ऐसा नहीं होता है कि अगर कोई स्टेट है तो उसका स्टेट का एक अलग से जुडिशियल सिस्टम है और वो स्टेट में सबसे अपेक्स होगा और सेंट्रल में भी सबसे अपेक्स होगा, ऐसा नहीं होता है। एक यूनिफाइड है जिसमें सबॉर्डिनेट कोर्ट्स होते हैं, सबॉर्डिनेट कोर्ट्स के ऊपर होते हैं हाई कोर्ट्स और हाई कोर्ट्स के ऊपर होते हैं supreme court. अगले पॉइंट की हम बात करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट यहां पर कहता है कि सबसे पहली बार हमारा जो supreme court को स्टैब्लिश किया गया था, डेट एग्जैक्टली याद करने की जरूरत नहीं है, बट हाँ ईयर पूछा जाता है। ईयर ध्यान से सुनिएगा, 28 जनवरी 1950। 28 जनवरी 1950 वो साल था जिस समय पर supreme court को स्टैब्लिश किया गया था हमारे देश में। अब संविधान के किस पार्ट में आता है वो जानना भी बहुत जरूरी है। पार्ट 5 यहां पर supreme court के बारे में बताता है। पार्ट याद रखिएगा, हालांकि आप CDS एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं तो स्टेटमेंट के फॉर्म में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि किस पार्ट में High Court आता है, किस पार्ट में supreme court आता है। तो supreme court जो है वो पार्ट 5 के अंदर आता है और आर्टिकल 124 से लेकर 120, 147 तक supreme court के बारे में बताया गया है। अब अगर सवाल ये आता है कि supreme court का वर्णन किस आर्टिकल में किया गया है, supreme court को किस आर्टिकल में डिफाइन किया गया है, तो याद रखिएगा आर्टिकल 124। ये आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे एग्जाम्स में पूछा भी गया है। आर्टिकल 124 बेसिकली supreme court के बारे में बताता है और पूरा supreme court की पावर्स के बारे में, supreme court के वर्किंग के बारे में, फंक्शन के बारे में, अपॉइंटमेंट्स के बारे में आर्टिकल 124 से लेके 147 तक बताया गया है। ओके ओके नेक्स्ट पॉइंट की हम बढ़ते हैं आगे की लाइन पर। अब ये जो पॉइंट है ये बहुत इंपॉर्टेंट है और कई सारी एग्जामिनेशंस में, बिलीव मी, यूपीएससी हो, स्टेट पीसीएस हो, इन सारी जो बड़ी बड़ी एग्जामिनेशंस है उनमें इस पॉइंट से रिलेटेड क्वेश्चन को कई बार पूछा गया है। स्पेसिफिकली आप CDS को देखेंगे तो 1990 से पहले जो CDS का पेपर आता था उस पेपर में देखा गया था कि supreme court और High Court से रिलेटेड क्वेश्चंस का जो नंबर था वो काफी ज्यादा था। अब वो पैटर्न धीरे धीरे आता जा रहा है। आपने देखा होगा पिछले तीन सालों में High Court और supreme court से रिलेटेड जो क्वेश्चन है वो एनडीए ने कहीं ज्यादा पूछे और एनडीए ने भी बहुत डीपली क्वेश्चन पूछा है। Supreme court के ज्यूरिडिक्शंस के बारे में पूछ लिया था कि कितने तरह के ज्यूरिडिक्शंस होते हैं supreme court के, वो भी आगे हम पढ़ेंगे। बट ये समझ कर चलिएगा कि इस टॉपिक को आपको हल्के में नहीं लेना है, आपको ध्यान से पूरी तरीके से समझना। चलिए अब यहां पर ये पॉइंट कह रहा है कि सीट ऑफ supreme court की supreme court होगा कहां, supreme court का जो है किस स्थान पर होगा, supreme court किस जगह पर सिचुएटेड है। अभी आप आप सभी जानते हैं कि supreme court जो है वो दिल्ली के अंदर सिचुएटेड है। जो कॉन्स्टिट्यूशन डिक्लेयर्ड, हमारा जो संविधान है उसमें डिक्लेयर किया गया, संविधान के अकॉर्डिंग भी हमारा जो supreme court होगा वो हमारे देश की राजधानी के अंदर है। हमारे देश का supreme court कहां पर है? दिल्ली के अंदर है। बट बट अब यहां पर एक कंडीशन लग जाती है और इस कंडीशन से ही एग्जैक्टली क्वेश्चन पूछा गया होगा। अगर आप लंबे समय से तैयारी कर रहे हैं, आपने किसी ना किसी एग्जामिनेशन को अगर दिया है तो जरूर आपने इस क्वेश्चन को फेस किया होगा और उस टाइम पे कंफ्यूजन भी हुआ होगा। देखिए पॉइंट क्या कहता है, पहले हम इसे पढ़ लेते हैं। It also authorises the CJI to appoint other place और places as seat of the Supreme Court. मतलब ये सीजीआई को ये अथॉरिटी देता है कि अगर supreme court को कहीं और शिफ्ट करना है तो वो कर सकते हैं। मान लीजिए कुछ ऐसी कंडीशन हो गई है कि जो अपील करने वाले लोग हैं या जो प्रोसीडिंग्स है वो दिल्ली में नहीं हो सकती supreme court की, तो ऐसी कंडीशन में supreme court को भारत के किसी भी प्लेस में शिफ्ट किया जा सकता है। ठीक है, उसके लिए ऐसा नहीं होगा कि नया supreme court बनाना पड़ेगा, हो सकता है किसी High Court के अंदर उसे शिफ्ट कर दिया और कह दिया कि अब आज के लिए ये चीज supreme court है, मतलब ये supreme court का दर्जा उसे दिया जा सकता है उस प्लेस को। ये कहा गया, ये कौन कर सकता है? सीजीआई कर सकता है। बट क्या सीजीआई फाइनल अथॉरिटी होती है करने के लिए? Because question में यही पूछा जाता है कि फाइनल अथॉरिटी कौन होती है ये डिक्लेयर करने के लिए कि supreme court की जो सीट है उसे कहीं और रखा जा सकता है, मतलब किसी और प्लेस पे supreme court को शिफ्ट किया जा सकता है। तो देखिए यहां पर लिखा है he can take decision in this regard only with the approval of the प्रेसिडेंट। सिर्फ और सिर्फ प्रेसिडेंट के अप्रूवल से ही वो ये चीज कर सकते हैं, मन से नहीं कर सकते। तो अगर आपने कभी भी ये क्वेश्चन फेस किया है तो इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो होगा प्रेसिडेंट। सिर्फ और सिर्फ प्रेसिडेंट के कहने पर ही जो सीट ऑफ supreme court है वो कहीं और डिक्लेयर की जा सकती है, क्योंकि मैंडेटरी ये चीज, ओके, ये ऑप्शनल नहीं है, ये compulsory, it's mandatory for the CJI कि वो प्रेसिडेंट की बात माने। प्रेसिडेंट ने अगर मना कर दिया कि नहीं इस जगह पर आपको supreme court की सीट को डिक्लेयर नहीं करना है, सीट को शिफ्ट नहीं करना है, तो वो नहीं हो सकती। यहाँ पर एक और क्वेश्चन आता है, कई बार एग्जामिनेशन में पूछा गया है, जो संवैधानिक बेंच होती है, संविधान से रिलेटेड या कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेटेड अगर कोई मुद्दा है, उससे रिलेटेड जो बेंच होती है जजेस की, उसमें कम से कम मिनिमम नंबर ऑफ जजेस कितने होते हैं? मिनिमम नंबर ऑफ जजेस उसमें पाँच होते हैं। याद रखिएगा, संविधान से रिलेटेड अगर कोई भी मुद्दा है, उस पर कोई फैसला लिया जाना है, उस पर सुनवाई चल रही है, तो मिनिमम जो बैचेस होता है जजेस का वो कितना होता है? वो यहाँ पर पाँच का होता है। इसे नोट कर लीजिएगा, बहुत बार ये पूछा गया है। मुझे बताइए अभी तक supreme court में सबसे बड़े जजेस का जो बैच है वो कितना था? सबसे बड़े जजेस का बैच कितना रहा है supreme court के अंदर अभी तक की हिस्ट्री में? ओके, नेक्स्ट पॉइंट की हम बात करते हैं, अगले प्रश्न की बात की जाए। नेक्स्ट, अब जजेस of the supreme court, supreme court के जजेस की बात की जाए तो इन 1950, जब 1950 के अंदर जब supreme court को स्टैब्लिश किया गया, उस समय टोटल नंबर ऑफ जजेस था आठ। ये पूछा जा सकता है कि जब supreme court को स्टैब्लिश किया गया था उस समय टोटल नंबर ऑफ जजेस कितने थे? तो जब supreme court को स्टैब्लिश किया 1950 की बात की जा रही है, उस समय पर जो टोटल नंबर ऑफ जजेस थे वो आठ जजेस थे, including the chief justice of India. और भारत के जो पहले चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया थे वो थे जस्टिस एच जी कानिया। याद रखिएगा, ये पूछा गया है बहुत बार, जो पहले चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है वो है H J Kania. Various examinations के अंदर पूछा गया है। आज के टाइम पे क्या है? आज के टाइम पे जो मैक्सिमम स्ट्रेंथ है, देखिए मैक्सिमम की बात कर रहा हूं, अभी डिफरेंट नंबर हो सकता है, जो मैक्सिमम स्ट्रेंथ है यहां पर याद रखिएगा वो supreme court की कितनी हो सकती है? 34 हो सकती है, including one chief justice of India, मतलब 33 प्लस वन हो सकती है मैक्सिमम। ये मैक्सिमम की बात कर रहे हैं आज के टाइम पर, हालांकि जब जरूरत पड़ती है तो इसको बढ़ा भी दिया जाता है, चेंजेस किए जाते हैं, बढ़ भी जाती है। आज के टाइम पर जो मैक्सिमम है वो कितनी है? वो 34 है। तो ये इस स्लाइड से ये दो क्वेश्चंस यहाँ पर बनते हैं और दोनों ही क्वेश्चंस कई बार एग्जामिनेशंस के अंदर पूछे गए हैं। आगे हम supreme court के बारे में कुछ बात करेंगे। कंपोजिशन ऑफ supreme court अभी कितना है? मैक्सिमम 34 है, जिसमें आप देखेंगे कि एक चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है और तीन इसमें अदर जजेस है। That means one chief justice of India and three other जजेस। आगे बात की जाए कि क्वालिफिकेशंस क्या होती है जज बनने की, जो भी व्यक्ति supreme court में जज बनना चाहता है उसकी क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए।
सबसे पहली और सबसे important qualification, he should be the Indian citizen, he should be the citizen of India, Bharat का नागरिक होना चाहिए। ऑब्वियसली किसी दूसरे देश का व्यक्ति इतनी बड़ी पोस्ट को हमारे देश में होल्ड नहीं कर सकता कि supreme court का जज बन जाए। देखिए, कोई छोटी मोटी पोस्ट नहीं होती। इस देश में अगर आप प्रॉपरली देखेंगे और आप अगर डीपली समझेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि जुडिशरी पोस्ट बहुत ज़्यादा पावरफुल है। मैं तो ये कहूँगा कि सबसे ज़्यादा पावरफुल पोस्ट अगर कोई इस देश में है तो वो जजेस की होती है, जुडिशरी की होती है, और उनके ऊपर जो जिम्मेदारी है वो भी काफ़ी बड़ी है और वे जिम्मेदारी को बहुत बखूबी निभा रहे हैं। अब यहाँ पर अगर बात की जाए कि सबसे पहली जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो पहली जो क्वालिफिकेशन होती है वो ये होती है कि उस व्यक्ति को भारत का नागरिक होना चाहिए। भले ही वो उनका जन्म भारत में नहीं हुआ हो, बट जिस समय वो supreme court के जज अपॉइंट किए जा रहे हैं, High Court के जज अपॉइंट किए जा रहे हैं, उन्हें भारत का नागरिक होना जरूरी है। नेक्स्ट पॉइंट की हम बात करें, अगले अगर पॉइंट की हम यहाँ पर बात करें तो नेक्स्ट पॉइंट हमारा कहता है कि he should have been जज of high court for five years. अब इसमें एक क्वालिफिकेशन होती है कि या तो वो पांच साल तक, कंडीशंस में और लगता जाएगा, याद रखिएगा, मतलब इनमें से कोई एक कंडीशन फुलफिल करना चाहिए। पहला, या तो वो भारत के किसी भी High Court में पांच साल तक जज रहे हों। अब एक सवाल ये आता है कि क्या एक ही High Court में जज रहे हों, तो ऐसा जरूरी नहीं है। मान लीजिए कोई जज थे, वो एक साल मध्य प्रदेश High Court में जज रहे, दो साल यूपी High Court में जज रहे, और यहाँ पर लास्ट के जो तीन साल है वो किसी और High Court के अंदर जज रहे, तो वो भी एलिजिबल होते हैं। जरूरी नहीं है कि आप पर्टिकुलरली एक ही High Court के अंदर आप जज आप रहे हो, ये जरूरी यहाँ पर नहीं होता है। नेक्स्ट, इसी की तरह या तो आप ये रहे हो या दूसरा, should be have been advocate of a high court for ten years, है ना। यहाँ पर ए हटा दीजिए, नहीं तो आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जाएगा कि वो High Court के अंदर दस साल तक उन्होंने प्रैक्टिस करी हो, एडवोकेट रहे हो, लॉयर रहे हो। अब यहाँ पर भी सेम कंडीशन है, पॉसिबिलिटीज है कि पांच साल वो किसी एक High Court के रहे, तीन साल किसी और High Court के रहे, और इसके बाद तीन साल किसी और High Court के रहे, तो ये भी कंडीशन फुलफिल अगर करते हैं, टोटल जो एक्सपीरियंस है वो दस साल का यहाँ पर होना चाहिए। या तो ये दो चीजों को फुलफिल करते हो, या इसके अलावा should be distinguished jurist in the opinion of the president. President की नजर में ये काफी इंपॉर्टेंट है, प्रेसिडेंट की नजर में कानून के बहुत बड़े ज्ञाता होने चाहिए। ऐसा व्यक्ति जिसको कानून का बहुत ज्यादा ज्ञान है, जो कानून का ज्ञाता है, जिनको काफी एक्सपीरियंस है, उनको भी supreme court का जज बनाया जा सकता है। याद रखिएगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है और कई बार पूछा गया है। इसके बाद अगर एज की बात की जाए, कोई मिनिमम एज यहाँ पर नहीं है। हाँ, मैक्सिमम एज का प्रावधान है, बट कोई भी मिनिमम एज नहीं है कि कोई व्यक्ति पैंतीस साल के बाद ही supreme court का जज बन सकता है या चालीस साल के बाद ही supreme court का जज बन सकता है। तो कोई भी यहाँ पर मिनिमम एज का प्रावधान नहीं है, मैक्सिमम एज का प्रावधान इसमें हमेशा रहेगा, याद रखिएगा। और ये चीज कई बार बहुत सारे वेरियस एग्जामिनेशंस के अंदर भी पूछी गई है। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट पॉइंट की अगर बात की जाए तो ओथ कौन दिलाता है? जो supreme court के जजेस होते हैं, जो हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया भी होते हैं, उन्हें उनके पद की शपथ कौन दिलाता है? ऑब्वियसली उन्हें उनके पद की शपथ जो है हमारे देश के राष्ट्रपति दिलाते हैं। पॉइंट नोट कीजिएगा, बहुत बार क्वेश्चन में पूछा गया है। नेक्स्ट पॉइंट की अगर हम बात करें, अगला पॉइंट हमारा ये कहता है।
कि रिजाइन अगर उन्हें देना है तो वो रिजाइन किसे देंगे। अगर supreme court के जजेस को या चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को रिजाइन देना है, वो अपना रिजाइन प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के पास ही देते हैं। नेक्स्ट अगर हम पॉइंट की बात करें, अगर उन्हें रिमूव करना है, देखिए क्या किसी supreme court के जज को उनकी पोस्ट से रिमूव किया जा सकता है? यस, किया जा सकता है। उस प्रोसेस के बारे में भी हम जानेंगे। बहुत डिफिकल्ट प्रोसेस है, बहुत लंबा प्रोसेस है, बहुत डिफिकल्ट प्रोसेस है। इस प्रोसेस को इतना लंबा और डिफिकल्ट बनाया ही इसलिए गया है ताकि जजेस के ऊपर किसी तरीके का प्रेशर ना आ रहा है। बिकॉज देखिए आप सभी समझते हैं जुडिशरी के पास कई बार ऐसे केसेस आते हैं जो कि सरकारों के अगेंस्ट होते हैं, या दो सरकारों के बीच का मतभेद होता है, या कई बार ऐसा होता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के बीच का कोई मुद्दा होता है। तो ऐसी कंडीशन में वो किसी भी प्रेशर में काम ना करें, किसी भी तरह का इन्फ्लुएंस उनके ऊपर ना हो, दैट्स वाई वो फ्रीली काम कर सकें। दैट्स वाई जो प्रोसेस है रिजिग्नेशन का या रिमूवल का, बेसिकली मैं बोलूंगा रिजाइन तो दे सकते हैं प्रेसिडेंट को, ये जो रिमूवल का प्रोसेस बनाया गया इट्स रियली रियली टफ। अभी आगे हम देखेंगे किस तरीके का प्रोसेस है। By president on recommendation of parliament, president उन्हें रिमूव कर सकते हैं बट ऐसे नहीं कर सकते, पार्लियामेंट के रिकमेंडेशन पर वो रिमूव कर सकते हैं, बट पार्लियामेंट भी ऐसे रिकमेंड नहीं कर सकता, उनके रिमूवल का जो मोशन है उसको पास करवाना पड़ेगा, उसके बाद ही वो किया जा सकता है। अभी हम पढ़ेंगे इसके बारे में। नेक्स्ट पॉइंट की बात की जाए, कितना टेन्योर होता है supreme court के जो जजेस होते हैं उनका कितना टेन्योर होता है, कितनी एज की यहां पर बात की जाती है, तो याद रखिएगा उनका जो टेन्योर होता है वो होता है 65 ईयर्स। मैक्सिमम जो एज है वो 65 ईयर्स है। टेन्योर में 5 साल, 6 साल, 7 साल ऐसा कुछ भी नहीं है। मतलब अगर कोई व्यक्ति 50 साल की एज में सीजीआई बना तो वो 65 ईयर तक रह सकता है, मतलब 15 साल भी रह सकता है। और अगर कोई 62 ईयर्स की एज में बन गए तो वो 63 ईयर्स के अंदर ही रिटायर्ड हो जाएगा, सॉरी 65 ईयर्स के अंदर ही रिटायर्ड हो जाएंगे। तो ये पॉइंट याद रखिएगा। जैसे अभी हमारे जो इसके पहले सीजीआई थे जस्टिस उदय उमेश ललित, उनका कार्यकाल बहुत छोटा था। क्यों कार्यकाल छोटा था? कार्यकाल छोटा इसलिए था बिकॉज उनकी उम्र 65 ईयर्स कंप्लीट हो गई थी, दैट्स वाई। तो ये पॉइंट याद रखिएगा। अब सैलरी की बात कर ली जाए, सैलरी जो है वो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की 2.80 लाख है अभी की अगर आप देखेंगे तो, और जो अदर जजेस हैं हमारे supreme court के उनकी जो सैलरी है वो 2.50 लाख रुपीस है पर मंथ के हिसाब से, ईयरली नहीं है, पर मंथ यहां पर मैं बात कर रहा हूं, नोट कर लीजिएगा। डिफरेंसेस कई बार आते हैं, क्वेश्चन भी अलग तरीके से पूछा जाता है, तो याद रखिएगा, कोई भी गड़बड़ मत करना एग्जामिनेशन के अंदर। चलिए आगे बढ़ते हैं। Power and functions of the Supreme Court. देखिए supreme court की जब भी हम बात करते हैं तो supreme court के पास कुछ ज्यूरिडिक्शनल पावर है, न्याय से संबंधित कुछ बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पावर है, जिसमें सबसे पहला आता है supreme court का ओरिजिनल ज्यूरिडिक्शन। ओरिजिनल ज्यूरिडिक्शन की जो supreme court है उसका ओरिजिनली वर्क क्या है, ओरिजिनली न्याय वो क्या कर सकता है। ओरिजिनल ज्यूरिडिक्शन, जितने भी ज्यूरिडिक्शन पावर है supreme court की उसमें सबसे बड़ा होता है। इसमें कुछ पॉइंट्स हैं, देखिए देखते जाइएगा, काफी इंपॉर्टेंट चीजें। ये सेट, डिस्प्यूट सेटल करता है supreme court, किसके बीच में? द सेंट्रल and one or more states की अगर केंद्र सरकार और किसी राज्य के बीच कोई मुद्दा है या केंद्र सरकार और दो राज्यों के बीच कोई मुद्दा है, एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लीजिए हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट है, सेंट्रल गवर्नमेंट के अगेंस्ट कोई स्टेट गवर्नमेंट का केस चल रहा है या सेंट्रल गवर्नमेंट के अगेंस्ट बहुत सारी स्टेट गवर्नमेंट्स के केसेस चल रहे हैं, कोई केस चल रहा है जिसमें बहुत सारी स्टेट गवर्नमेंट्स एक साथ हैं और एक तरफ सेंट्रल गवर्नमेंट है, ऐसे डिस्प्यूट को भी कौन सुलझा सकता है? सिर्फ और सिर्फ supreme court ही सुलझा सकती है। ये ओरिजिनल ज्यूरिडिक्शन है इसका। नेक्स्ट पॉइंट की बात की जाए, the central and any state on one side and one or more states on the another side. That means ये भी हो सकता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ एक और स्टेट जुड़ गया हो, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट और ये स्टेट साथ में हो और इनके अगेंस्ट जो है वो बहुत सारी स्टेट्स हो, तो ऐसा भी अगर कोई मुद्दा है तो वो supreme court ही उसकी सुनवाई करेगा, वही उसको सुलझा सकता है। नेक्स्ट पॉइंट की हम बात करते हैं, बिटवीन टू और मोर स्टेट्स, ये दो या दो से ज्यादा स्टेट्स का मुद्दा है, ये वो सुलझा सकता है। तो ये पॉइंट याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब नेक्स्ट अगर हम बात करें यहाँ पर आगे, एक्सक्लूसिवली ओरिजिनल ज्यूरिडिक्शंस हैं, ये इसके एक्सक्लूसिव ओरिजिनल ज्यूरिडिक्शंस के अंदर ये सारी चीजें आती है। इसके बाद दूसरा आता है रिट ज्यूरिडिक्शन। आप सभी जानते हैं, मैंने फंडामेंटल राइट्स के अंदर भी आपको बताया कि आर्टिकल 32 supreme court को रिट इशू करने का पावर देता है। आप समझते हैं कि अगर किसी भी व्यक्ति के फंडामेंटल राइट्स का वायलेशन होता है तो डायरेक्टली supreme court में भी जा सकता है, High Court के अंदर भी जा सकता है। फंडामेंटल राइट्स के वायलेशन के केसेस के अंदर supreme court और High Court दोनों ही रिट इशू करते हैं। बट याद रखिएगा, supreme court का रिट इशू करने का पावर High Court से कम है। ऐसा इसलिए क्योंकि supreme court सिर्फ और सिर्फ फंडामेंटल राइट्स के वायलेशन के ऊपर रिट इशू करता है, जबकि High Court की अगर मैं बात करूं तो High Court फंडामेंटल राइट्स के साथ साथ लीगल राइट्स, कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स, इन राइट्स के वायलेशन के ऊपर भी रिट इशू कर सकता है। ओके, अब पांच तरह की रिट्स होती है, habeas corpus, mandamus, prohibition, quo warranto और सर्शियोरारी। ये हमने पढ़ी है, ये हमने काफी डिटेल के अंदर पढ़ी है। पांच तरह की रिट्स होती है, याद रखिएगा। इस स्लाइड से जो क्वेश्चन बन सकता है वो आर्टिकल का बन सकता है कि कौन सा आर्टिकल के तहत रिट इशू की जाती है। चलिए आगे बात करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट की हम बात करें, दूसरा है supreme court का अपीलिएट ज्यूरिडिक्शन। देखिए अपीलिएट ज्यूरिडिक्शन ये नाम से क्लियर हो रहा है, अपीलिएट ज्यूरिडिक्शन की अब अपील करने को लेकर supreme court का क्या अधिकार है। जैसे hear appellate against judgment of lower courts, यहां पर आप क्या कर सकते हैं कि लोअर कोर्ट ने अगर कोई जजमेंट दिया है, जैसे कि High Court ने कोई जजमेंट दे दिया है किसी केस के लिए, तो उस जजमेंट के खिलाफ आप supreme court में क्या कर सकते हैं, अपील कर सकते हैं। ये पहला पॉइंट होता है supreme court के अपीलिएट ज्यूरिडिक्शन का। दूसरा, अपील्स इन कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर्स, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। संविधान से संबंधित अगर कोई मुद्दा है तो संविधान से संबंधित मुद्दे को लेकर आप supreme court में अपील कर सकते हैं। मिनिमम, मैंने अगेन फिर बता रहा हूं, मिनिमम फाइव जजेस की पैनल इसमें के अंदर बैठेगी, तो ये भी पॉइंट याद रखिएगा, मिनिमम फाइव जजेस का पैनल यहां पर बैठता है और आप अपील कर सकते हैं संविधान से रिलेटेड भी अगर कोई मुद्दा है तो भी। नेक्स्ट आगे हम बात करते हैं, सिविल मैटर्स के अंदर भी आप अपील कर सकते हैं, क्रिमिनल मैटर्स के साथ साथ अगर कोई बड़ा सिविल मैटर है उसके लिए भी आप supreme court में अपील कर सकते हैं। सिविल मैटर के बाद आएगा क्रिमिनल मैटर्स। जैसे क्रिमिनल मैटर्स के लिए कई बार अपील की जाती है कि फांसी की सजा हो गई है, High Court ने सुना दी है, उसके बाद वो supreme court में अपील करते हैं और नॉर्मली ये चीज़ होती है। क्रिमिनल मैटर्स के लिए भी यहाँ पर अपील किया जा सकता है। और नेक्स्ट अगर हम यहाँ पर बात करें, आगे हमारा हो जाएगा next appeals in special leave. इसके अलावा भी कुछ स्पेशल मुद्दे अगर होते हैं उस मुद्दों के केस के अंदर भी आप supreme court में जाके अपील कर सकते हैं। अब इसके बाद एक काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पर supreme court का पावर आता है जिसे कहा जाता है एडवाइजरी ज्यूरिडिक्शन। हालांकि ये जो एडवाइजरी ज्यूरिडिक्शन का पावर है ये प्रेसिडेंट के पास होता है। आर्टिकल 143 इसकी बात करता है। इसमें दो तरह के मुद्दों की बात की गई है। पहला मुद्दा ये कहता है कि अगर कोई भी अर्जेंट पब्लिक इंपॉर्टेंस का मैटर है जिसमें कानून से लेकर कोई सलाह या कानून की कोई बात आ गई है, जुडिशरी की कोई बात आ गई है, कोई कानून आ गया है, उसको लेकर अगर प्रेसिडेंट को कोई भी कंफ्यूजन है तो उसके ऊपर वो supreme court की सलाह ले सकते हैं, एडवाइस ले सकते हैं। हालांकि supreme court उनको अपनी एडवाइस देने के लिए बाउंड नहीं होगा, ये डिपेंड करेगा supreme court के ऊपर कि वो अपनी एडवाइस देना चाह रहा है या नहीं देना चाह रहा है। बट इसमें एक दूसरी बात भी होती है। दूसरा पॉइंट इसमें यह रहता है कि अगर ऐसा कोई भी मुद्दा है जिस पर प्रेसिडेंट सलाह लेना चाहते हैं और वो मुद्दा कुछ इस तरीके का है कि कॉन्स्टिट्यूशनल कोई पुरानी ट्रेटी थी, कोई पुराना कॉन्स्टिट्यूशन का अमेंडमेंट था जिसको अभी संविधान में, जिसको लेकर अभी पार्लियामेंट में बहस छिड़ गई है या कोई विवाद उत्पन्न हो गया है, इस केस के अंदर प्रेसिडेंट जो है वो सलाह ले सकते हैं supreme court की, और इस केस में supreme court को सलाह देनी पड़ेगी। Supreme Court is bound to give his advice to the president, but president bound नहीं होते कि वो सलाह माने या ना माने, ये प्रेसिडेंट के ऊपर डिपेंड करता है कि वो सलाह माने तो मान सकते हैं, उन्हें नहीं मानना है तो नहीं मानेंगे। ये एडवाइजरी ज्यूरिडिक्शन है, याद रखिएगा, आर्टिकल 143। नेक्स्ट पॉइंट की हम बात करते हैं, इसके अलावा एक और ज्यूरिडिक्शन है, वो है हमारा अ कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड। अभी कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड का मतलब क्या होता है, इससे लेकर कई बार क्वेश्चंस पूछे गए और कई बार इस क्वेश्चन में बच्चे कंफ्यूज भी हो जाते हैं। पहले हम समझते हैं कि यहां पर बात क्या की जा रही है। The judgment, proceedings and act of the Supreme Court are recorded for perpetual memory and testimony. These records are admitted to be evidentiary value and cannot be questioned when proceeding before any court. Simple सी बात इसमें कही जा रही है कि supreme court में जो भी सुनवाई की गई है, जो भी जजमेंट्स आए हैं, जो भी टेस्टिमोनीज आई है, जो भी चीजें प्रूव हो गई हैं, उसको लेकर आप किसी लोअर कोर्ट में क्वेश्चन नहीं कर सकते कि supreme court ने कोई अपना जजमेंट दिया था, उस जजमेंट के अंदर, उस जजमेंट को देते समय किसी एक पर्टिकुलर प्रूफ को प्रेजेंट किया गया था, आप उस प्रूफ को चुनौती नहीं दे सकते हैं लोअर कोर्ट्स के अंदर। ये उसकी बात की जा रही है। और supreme court के जो भी डिसीजन होंगे वो पूरे देश में लागू होंगे, हर High Court के अंदर वो लागू होंगे, हर सबॉर्डिनेट कोर्ट के अंदर लागू होंगे, because supreme court सबसे सुप्रीम लेवल के ऊपर है। नेक्स्ट पॉइंट की हम बात करते हैं, they are recognized as a legal precedents and legal references.
It has power to punish for the contempt of court. अगर आप कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट करते हैं तो supreme court के पास ये अधिकार है कि वो आपको पनिश कर सकती है। आपको यहाँ पर छह महीने तक की सजा भी हो सकती है और दो हजार रुपए तक का फाइन भी लगाया जा सकता है। क्लियर है point? Okay great. Supreme court में याद रखिएगा, जो भी अगर कोई मुद्दा supreme court के सामने आता है या कोई केस supreme court में हुआ है, उस केस को लेकर जितनी भी प्रोसीडिंग्स की गई है, जितने भी जजमेंट्स दिए गए हैं, जितने भी रेफरेंसेस दिए गए हैं, वो सारे रेफरेंसेस सारे कोर्ट्स को मानने पड़ते हैं। अगर supreme court ने उसे मान लिया है तो, उसे एक्सेप्ट कर लिया है तो सारे कोर्ट्स को वो एक्सेप्ट करने पड़ेंगे। कोई भी हायर कोर्ट या सबॉर्डिनेट कोर्ट उसे एक्सेप्ट करने से मना नहीं कर सकता। ये काफी इंपॉर्टेंट पावर है। नेक्स्ट अगर हम पॉइंट की बात करें, नेक्स्ट है हमारा पावर ऑफ जुडिशियल रिव्यू। इसके बारे में ऑलरेडी हम बात कर चुके हैं कि अगर कोई भी ऐसा मुद्दा होता है जिसमें हमारे संविधान के बेसिक स्ट्रक्चर का वायलेशन किया गया और ऐसा पावर, एक साथ कह सकते हैं कि हमारे पार्लियामेंट ने एक ऐसा कानून बना दिया है जो कि हमारे संविधान के बेसिक स्ट्रक्चर का वायलेशन कर रहा है, तो ऐसे केस में उस कानून को, उस लॉ को नल एंड वॉइड डिक्लेयर करने का जो अधिकार है वो हमारी supreme court के पास होता है, जुडिशरी के पास होता है। इसके अलावा दूसरा पावर ये होता है कि अगर वाइस प्रेसिडेंट और प्रेसिडेंट के इलेक्शन से रिलेटेड अगर कोई भी डिस्प्यूट हो जाता है तो उस डिस्प्यूट को सॉल्व करने का जो अधिकार है वो भी किसके पास है, वो भी हमारे देश के supreme court के पास ही होता है। नेक्स्ट पॉइंट की हम आगे बात करते हैं, has power to review his own judgment and order. ये पॉइंट काफी इंपॉर्टेंट है। देखिए, आपने कई बार देखा होगा कि कई बार supreme court अपने खुद के डिसीजंस को चेंज कर देता है, तो ये पावर supreme court के पास है, High Court के पास नहीं है कि supreme court ने कोई डिसीजन दिया और High Court ने उस डिसीजन को चेंज कर दिया, ये पावर नहीं है High Court के पास। supreme court के पास ये पावर है कि अगर प्रीवियसली उन्होंने कोई डिसीजन दिया था तो अपने ही डिसीजन को चेंज कर सकते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल की बात करें, बेरूबारी यूनियन केस के अंदर supreme court ने यह बोला था कि preamble is not the part of Indian constitution, ये प्रियम्बल भारतीय संविधान का अंग नहीं है। बट उसके बाद केशवानंद भारती केस में अपने ही फैसले को उन्होंने पलट दिया। क्या कहा कि प्रियम्बल भारतीय संविधान का अभिन्न अंग है, इंटीग्रल पार्ट है। तो बेसिकली यहाँ पर उसी की बात की जा रही है कि ऐसा नहीं है कि वो अपने पुराने जजमेंट्स को रिव्यू नहीं कर सकता, जजमेंट को रिव्यू भी कर सकते हैं और कई बार ये हुआ है कि अपने फैसले को बदला भी है supreme court ने। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें, can transfer the case और appeal pending in high court. ये अपने पास ट्रांसफर करवा सकते हैं केसेस को। High Court के पास अगर कोई अपील है, कोई केसेस High Court के अंदर चल रहे हैं, तो supreme court के पास ये पावर होता है कि उस केस को वो अपने पास ट्रांसफर करवा सकते हैं। मुझे बताइएगा ये कौन सा पावर है। हाँ जी, next, it its laws are binding in all courts of India. इसके जो कानून है supreme court के, वो भारत के सारे कोर्ट्स के ऊपर मानने के लिए बाध्य होते हैं। सारे कोर्ट्स को उस कानून को मानना पड़ता है। supreme court ने अगर कोई रूल बनाया है तो उसको सारे कोर्ट्स को मानना पड़ेगा, कोई भी कोर्ट मना नहीं कर सकता। High Court हो गया, सबॉर्डिनेट कोर्ट्स हो गए, ये मना नहीं कर सकते। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें, it is the ultimate interpreter of the constitution. इसके बारे में बता चुका हूं आपको कि संविधान में क्या लिखा है संविधान के अंदर लिखी गई किसी बात का मतलब क्या है, उसका अल्टीमेट इंटरप्रिटेशन का जो पावर दिया गया है वो supreme court को दिया गया है। Next, it control all courts. जितने भी कोर्ट्स होते हैं वो supreme court उनको कंट्रोल करता है। उन कोर्ट्स के लिए कई बार एडवाइजरी जारी करता है, कई बार कई सारे निर्देश जारी करता है, बिकॉज अधिकार है supreme court का। नेक्स्ट पॉइंट की हम बात करें, एडहॉक जजेस, एक छोटा सा पॉइंट है, हालांकि इससे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाने के चांसेस काफी कम है। ये टेम्परेरी पीरियड के लिए होते हैं और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया इन्हें अपॉइंट कर सकते हैं। मान लीजिए कि supreme court में जब जजेस की कमी हो जाती है तो उस समय पर एडहॉक जजेस को अपॉइंट किया जाता है। ये टेम्पररी बेसिस पर होते हैं, याद रखिएगा। और इन्हें अपॉइंट कौन करता है? चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया इन्हें अपॉइंट करते हैं। अब सवाल ये आता है यहाँ पर कि supreme court में जजेस का अपॉइंटमेंट किस तरीके से किया जाता है। तो देखिए, इसके लिए एक सिस्टम बनाया गया है, जिस सिस्टम का नाम है कोलेजियम सिस्टम। कोलेजियम सिस्टम में बेसिकली एक हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होते हैं और चार सीनियर मोस्ट जजेस होते हैं। ये मिलकर ये तय करते हैं यहाँ पर, ये जो पूरा है सिस्टम है इन पांच लोगों का, ये पूरे सिस्टम को कहा जाता है कोलेजियम सिस्टम। और यही लोग तय करते हैं कि supreme court के अंदर किस जज का ट्रांसफर किया जाना है, हाई कोर्ट्स में किस जज का ट्रांसफर कहां से कहां करना है। ये सारा काम जो है ये कोलेजियम सिस्टम के द्वारा ही किया जाता है। तो याद रखिएगा, the system of for appointment, transfer of जजेस in the Supreme Court and the High Court. Supreme Court और High Court में जजेस के ट्रांसफर, अपॉइंटमेंट्स का जो पूरा सिस्टम है वो कोलेजियम सिस्टम के थ्रू ही आता है। चलिए आगे बात कर लीजिए, supreme court के जजेस को कैसे रिमूव किया जा सकता है। ये प्रोसेस बहुत डिफिकल्ट होता है। इसे डिफिकल्ट क्यों बनाया गया है? ताकि supreme court में या High Court में अगर कोई भी जज किसी भी तरीके का डिसीजन दे रहा है तो उनके ऊपर किसी भी तरीके का प्रेशर ना रहे। दैट्स वाई इस प्रोसेस को काफी डिफिकल्ट बनाया गया। चलिए मान लेते हैं कि ये हमारा जो है वो लोकसभा है और यहाँ पर हमारी है राज्यसभा। देखिएगा ध्यान से, काफी इंपॉर्टेंट प्रोसेस है और इसीलिए मैं इसे एनिमेशन के साथ लेकर आया हूं ताकि आपको आसानी से समझ में आ जाए। मान लीजिए कोई ऐसा मोशन है, मतलब supreme court के किसी जज के रिमूवल का मोशन है, उसे अगर लोकसभा के अंदर प्रेजेंट करना है, मतलब लोकसभा के अंदर लेकर आना है, तो उसके लिए लोकसभा के हंड्रेड मेंबर्स का सिग्नेचर उसके ऊपर, मोशन के ऊपर होना चाहिए। मतलब जब तक लोकसभा के हंड्रेड मेंबर्स उस मोशन पे साइन नहीं करेंगे, लोकसभा में उस मोशन को लेकर कोई भी कार्रवाई नहीं होगी। अब मान लीजिए कि हंड्रेड मेंबर्स ने सिग्नेचर कर दिया है, ऐसी कंडीशन में भी जो लोकसभा के स्पीकर होते हैं उनके पास से अधिकार होता है कि वो इस मोशन को एक्सेप्ट करें या रिजेक्ट करें। अब उसी तरीके से जैसे हमने लोकसभा की बात की थी, उसी तरीके से अगर राज्यसभा के अंदर इस मोशन को प्रेजेंट करना है तो राज्यसभा के 50 मेंबर्स के सिग्नेचर इस पर होने चाहिए। मतलब लोकसभा के अंदर वो नंबर कितना था, हंड्रेड था, राज्यसभा के अंदर वो नंबर कितना हो जाएगा, पचास हो जाएगा। पचास मेंबर के सिग्नेचर के बाद भी अगर चेयरमैन चाहें तो इसे रिजेक्ट भी कर सकते हैं और एक्सेप्ट भी कर सकते हैं इस मोशन को। बट जनरली होता है।
कि ये जो मोशन है उसे एक्सेप्ट कर लिया जाता है। अब हमारी कंडीशन में हम ये समझते हैं कि मान लीजिए इस मोशन को प्रेजेंट किया गया था लोकसभा के अंदर, लोकसभा में 100 मेंबर्स ने अपने सिग्नेचर भी कर दिए और सिग्नेचर करने के बाद जो है ये मोशन को एक्सेप्ट भी कर लिया गया। इसके बाद होता यह है कि एक कमेटी बिठाई जाती है तीन लोगों की। हमारे केस में क्या हो रहा है, लोकसभा के अंदर प्रेजेंट किया और लोकसभा के अंदर उसे एक्सेप्ट कर लिया, तो तीन मेंबर्स की कमेटी बिठाई जाती है। एक कमेटी का काम क्या होता है, जो भी आरोप जज के ऊपर लगे हैं, जज साहब के ऊपर जो भी आरोप लगे हैं, उन आरोपों की जांच की जाती है और ये देखा जाता है कि क्या ये आरोप सही है या नहीं है। इस कमेटी में सबसे पहले मेंबर होते हैं चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, मतलब या तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया रहेंगे, अगर खुद चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के रिमूवल का प्रोसेस चल रहा है तो उनके अलावा जो दूसरे सीनियर मोस्ट जज होते हैं वो यहां पर होते हैं। इसके अलावा दूसरे होते हैं किसी भी High Court के चीफ जस्टिस, और तीसरा पर्सन होता है यहां पर डिस्टिंग्विश जूरिस्ट, मतलब ऐसा व्यक्ति जो कानून का बहुत बड़ा ज्ञाता है। आगे हम बात करते हैं कि उसके बाद होता क्या। उसके बाद मान लीजिए ये जो बिल है वो लोकसभा के अंदर गया था और इस कमेटी की रिपोर्ट आती है। रिपोर्ट में मान लीजिए कि ये सिद्ध हो जाता है कि ये जो supreme court के जजेस हैं इन्होंने गलत किया है, जो भी आरोप हैं वो सारे के सारे आरोप प्रूफ हो जाते हैं या नहीं होते। उसके बाद बेसिकली होता है कि दोनों ही हाउसेस के अंदर, मतलब फर्स्ट हाउस के अंदर दूसरे हाउस के अंदर, ये जो मोशन है इसे पास होना होता है। जिस तरीके से कोई बिल पास होता है वैसे इस रिमूवल के मोशन को भी पास होना होता है। अब कैसे पास होना होता है, इस मोशन को स्पेशल मेजोरिटी के साथ पास होना होता है। स्पेशल मेजोरिटी मतलब 50% of the total members of the house. मान लीजिए सबसे पहले ये मोशन लोकसभा में पास होने के लिए गया, तो इसमें स्पेशल मेजोरिटी में पहली कंडीशन ये होती है कि 50% of the total member of the house, house के जितने भी मेंबर्स हैं उसके 50% मेंबर्स एग्री हो, हालांकि 50% प्लस वन होता है, बट याद रखिएगा जब ये स्पेशल मेजोरिटी आ रही है तो 50% ही रहेगा। और दूसरी चीज ये होती है कि जो टू बाय थर्ड मेंबर्स हैं उस दिन जितने मेंबर्स प्रेजेंट है वोट कर रहे हैं उसके टू बाय थर्ड मेंबर्स का वोट इस पर होना चाहिए। अगर इस स्पेशल मेजोरिटी के साथ ये बिल, या बेसिकली बिल तो नहीं है, ये मोशन अगर लोकसभा में पास हो गया, उसके बाद ये जाता है राज्यसभा में, राज्यसभा में भी अगर ये मोशन इसी तरीके से इस स्पेशल मेजोरिटी के साथ, मतलब 50% of the total members of the house and two by third members present in voting के साथ पास हो गया, उसके बाद ये मोशन जाता है हमारे राष्ट्रपति जी के पास, और राष्ट्रपति जी अगर इस पे सिग्नेचर कर देते हैं तो हमारे जो जज हैं उनको अपनी पोस्ट त्यागनी पड़ती है, छोड़ना पड़ता है, उन्हें अपनी पोस्ट से रिमूव कर दिया जाता है। तो ये पूरा प्रोसेस है। आपने देखा प्रोसेस काफी डिफिकल्ट बनाया गया है, और डिफिकल्ट भी क्यों बनाया गया है इसका भी एक रीजन है, क्लियर है। और इस तरीके से जो मोशन है रिमूवल का वो यहाँ पर पास हो जाता है। देखिए इस प्रोसेस को मैंने इस तरीके से भी लिख दिया है।
कि removal motion signed by 100 members in Lok Sabha या 50 मेंबर्स इन राज्यसभा। नेक्स्ट आगे अगर हम बात करेंगे स्पीकर और चेयरमैन में एडमिट द मोशन और रिफ्यूज टू एडमिट। स्पीकर और चेयरमैन या तो आप मोशन को एक्सेप्ट कर लें या इसे रिफ्यूज कर लें, ये पावर है उनके पास। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें, तीन मेंबर्स की कमेटी अपॉइंट की जाती है जो कि जो चार्जेस हैं उन्हें इन्वेस्टिगेट करती है, जिसमें एक होते हैं हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, दूसरे हमारे होते हैं chief justice of any high court, इसके बाद हमारे जो डिस्टिंग्विश्ड जूरिस्ट है वो यहाँ पर होते हैं, और इसके बाद अगर ये पास हो जाता है मोशन स्पेशल मेजोरिटी से तो दोनों हाउसेस के अंदर ही जाता है, और जो प्रेसिडेंट है वो इस पर अगर सिग्नेचर कर देते हैं तो जो जज हैं उन्हें अपनी पोस्ट यहाँ पर छोड़नी पड़ती है। तो ये पॉइंट थी। इसके अलावा आप देख सकते हैं कि ये पीछे मैंने बता दी कि एलिजिबिलिटी ऑफ जजेस of the supreme court, supreme court के अंदर किसी व्यक्ति को जज बनना है तो इसकी एलिजिबिलिटी क्या है ये हमने डिटेल में डिस्कस करी है। एक आप बा, एक बार फिर से इस एलिजिबिलिटी को डिस्कस कर सकते हैं है यहाँ पर, है ना। कई बार ये चीज़ पूछी गई है, इसीलिए आप चाहें तो कई तरीके से आप इसको पढ़ सकते हैं, काफी डिटेल में आप पढ़िएगा बिकॉज कई बार एग्जामिनेशंस के अंदर इस चीज को पूछा गया है। देखिए यहाँ पर एक चीज याद रखिएगा, कोई भी मिनिमम एज नहीं है, कोई भी मिनिमम एज यहाँ पर नहीं दी गई है। और अगर उन्हें अपना रेजिग्नेशन देना है तो रेजिग्नेशन वो किसे देंगे, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को अपना रेजिग्नेशन यहाँ पर दे सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट की बात की जाए, अब हम बात करते हैं चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की। काफी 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 इंपॉर्टेंट पोस्ट है। अभी हमारे जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है उनका नाम याद रखिएगा, धनंजय वाई चंद्रचूड़, ये हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है। कई बार एग्जामिनेशंस के अंदर ये पॉइंट पूछा गया है कि अभी करंट सीजीआई कौन है, तो याद रखिएगा हमारे धनंजय वाई चंद्रचूड़ जी अभी करंट सीजीआई हैं। मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर बताइएगा कि भारत के पहले चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन थे, क्या नाम था उनका, सीजीआई का क्या नाम था। याद रखिएगा सीजीआई के लिए नॉर्मली ये किया जाता था पहले कि जो भी सीनियर मोस्ट जज होते थे supreme court के अंदर वही सीजीआई होते थे, बट अब चीजें थोड़ी सी चेंज हो रही है, पिछले कुछ सालों से चीजें थोड़ी नहीं काफी यहां पर चेंज हो गई है। चलिए आगे बात करते हैं। नेक्स्ट अब हम हाई कोर्ट्स की बात कर लें। शुरुआती तौर पर 1862 में कलकत्ता, मुंबई एंड मद्रास के अंदर हाई कोर्ट्स की शुरुआत की गई थी, और उसके बाद एक अमेंडमेंट काफी इंपॉर्टेंट है, ये अमेंडमेंट याद रखिएगा, सेवंथ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट, सातवां संवैधानिक संशोधन 1956 में जो किया गया था, वो ये कहता है कि किन्हीं भी दो राज्यों के अंदर या एक राज्य एक यूनियन टेरिटरी के अंदर या दो से अधिक राज्यों के अंदर भी एक कॉमन हाई कोर्ट हो सकता है। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, बहुत बार एग्जामिनेशंस के अंदर ये पूछा गया है। हाई कोर्ट्स की बात किस पार्ट में की गई है, पार्ट 6 हाई कोर्ट्स की बात करता है। इसके अलावा अगर हम बात करें यहाँ पर आर्टिकल्स की कि आर्टिकल्स कौन कौन से इंपॉर्टेंट है, तो आर्टिकल्स यहाँ पर हाई कोर्ट को लेकर हैं, वही आर्टिकल 214, 214 से लेकर 231 तक हाई कोर्ट की बात करता है। याद रखिएगा आर्टिकल 124 बात किसकी कर रहा था, supreme court की, और यहां पर आर्टिकल 214 बात किसकी करता है, हाई कोर्ट की। तो थोड़े से सिमिलर ही है, याद रखिएगा, एग्जामिनेशन में अगर आता है तो आप डायरेक्टली लिख सकते हैं। Every high court consist of chief justice and several other जजेस। देखिए कोई नंबर फिक्स नहीं हाई कोर्ट का कि किस हाई कोर्ट के अंदर, कि भारत के अंदर जितने भी हाई कोर्ट्स होंगे उनमें इतने ही जजेस हो सकते हैं मैक्सिमम, ऐसा फिक्स नहीं है।
सेवरल जजेस होते हैं और हर High Court के एक चीफ जस्टिस होते हैं। काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा। नेक्स्ट, उन्हें अपॉइंट कौन करते हैं? उन्हें अपॉइंट प्रेसिडेंट ही करते हैं। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया से यहां पर कंसल्ट करके आर्टिकल 217 इसकी बात करता है कि हमारे जो प्रेसिडेंट है वही उन्हें अपॉइंट करते हैं। Because ये कंफ्यूजन होता है कि क्या गवर्नर अपॉइंट कर देंगे, because यहाँ पर हम High Court के जज की बात कर रहे हैं तो गवर्नर अपॉइंट नहीं करते हैं। याद रखिएगा यहाँ पर अपॉइंट कौन करते हैं? चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया से कंसर्न करके हमारे देश के राष्ट्रपति अपॉइंट करते हैं। अब High Court के पास भी पावर है रिट इशू करने का, हालांकि ये चीज मैंने आपको बता दी है, स्टिल आप याद रखिएगा आर्टिकल 226 High Court के रिट इशू करने के पावर की बात करता है ना। बहुत बार ये चीज पूछी भी गई है और मैंने काफी डिटेल में आपको बताया भी है। अब इसमें जजेस का क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए? पहली चीज जो काफी इंपॉर्टेंट है और सब में सिमिलर होती है, he should be the Indian citizen, Bharat का नागरिक होना उन्हें बहुत ज्यादा जरूरी है। इसके अलावा याद रखिएगा he should have held judicial office in the territory of India for 10 years. किसी भी जुडिशरी पोस्ट के ऊपर रहे हो भारत के अंदर 10 साल तक, तो भी वो High Court के जज बन सकते हैं। इसके अलावा अगर वो High Court में 10 साल तक जज रहे हैं तो भी वो High Court के जज बन सकता है। जज नहीं रहे, High Court के एडवोकेट रहे, एडवोकेट अगर रहे हैं किसी भी High Court में 10 साल तक तो भी वो High Court के जज बन सकते हैं, बनने के योग्य होते हैं। हालांकि डिसाइड कौन करता है? कॉलेजियम सिस्टम के द्वारा डिसाइड किया जा रहा है। सेम टू सेम यहां पर है कि कोई भी मिनिमम एज यहां पर डिसाइड नहीं की गई है, याद रखिएगा कोई भी मिनिमम एज यहां पर डिसाइड नहीं की गई है। बट अगर हम प्रॉपरली टेन्योर की बात करें तो वो 62 इयर्स का रहता है। मुझे बताइएगा कि कौन से संवैधानिक संशोधन के द्वारा जो आयु थी जजेस की वो 60 से 62 कर दी गई थी, because पहले 60 थी उसके बाद 62 की गई थी High Court के जजेस की एज। बताइएगा कौन सा संवैधानिक संशोधन था। चलिए ओथ की बात कर लें। शपथ जो है वो गवर्नर के सामने लेते हैं, याद रखिएगा अपॉइंट कौन कर रहे हैं? प्रेसिडेंट कर रहे हैं, बट शपथ किसके सामने लेते हैं? उस राज्य के गवर्नर के सामने लेते हैं, उस राज्य के राज्यपाल के सामने ली, राज्यपाल के सामने ली जाती है। नेक्स्ट, टेन्योर फिक्स नहीं है यहाँ पर, एज यहाँ पर है until the age of 62 years, बासठ साल की एज यहाँ पर फिक्स है। टेन्योर फिक्स नहीं है कि पांच साल करेंगे छह साल तक रह सकते हैं, ऐसा कोई भी टेन्योर यहाँ पर फिक्स यहाँ पर नहीं होता है। और रिजिग्नेशन किन्हें देंगे? रिजिग्नेशन भी प्रेसिडेंट को ही देते हैं, यहाँ पर गवर्नर को, राज्यपाल को रिजिग्नेशन नहीं दिया जाता है। रिजिग्नेशन अगर High Court के जज को देना है तो सीधे सीधे देश के राष्ट्रपति को देते हैं, प्रेसिडेंट को यहां पर देते हैं। अब क्या इन्हें रिमूव किया जा सकता है? हाँ, इन्हें भी रिमूव किया जा सकता है, सेम ही प्रोसेस यहां पर होती है, प्रेसिडेंट रिमूव करेंगे, बट किसकी रिकमेंडेशन पर? पार्लियामेंट के रिकमेंडेशन पर। अगेन पार्लियामेंट के अंदर वो पूरी प्रोसेस होगी, उसके बाद ही इन्हें रिमूव किया जा सकता है, याद रखिएगा। तो ये था High Court. अब एक बड़ी इंपॉर्टेंट पोस्ट के बारे में हम पढ़ते हैं जिसके पोस्ट को लेकर कई बार एग्जामिनेशंस में क्वेश्चन पूछे गए और मुझे तो ये लगता है कि यूपीएससी के जितने भी एग्जामिनेशन हैं उन पूरी एग्जामिनेशन में इस पोस्ट को लेकर सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं। ये पोस्ट है attorney general of India. Attorney general of India का बेसिकली मतलब ये होता है कि एक ऐसी लीगल पोस्ट, एक ऐसा लीगल पर्सन जो कि भारत सरकार को लीगली रिप्रेजेंट करता है सुप्रीम कोर्ट्स में और High Court के अंदर। याद रखिएगा, it is the highest law officer of India, he is the highest law officer of the India. ये क्वेश्चन पूछा गया है कि भारत के सबसे बड़े कानून के अधिकारी कौन होते हैं, तो सीजीआई नहीं आएगा वहां पर, यहां पर अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया आता है। क्यों होता है? Because ये भारत सरकार को रिप्रेजेंट करते हैं लीगली। अब किस पार्ट के अंदर आते हैं? पार्ट 5 आर्टिकल 76 इनके बारे में बात करता है। और एम सी स्टेलवार्ड वो पहले व्यक्ति थे जिन्होंने जिन्हें attorney general of India appoint किया गया था। ये उन्हीं का पिक्चर है। मुझे बताइएगा अभी अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया कौन है? अब सबसे पहले कौन है वो भी याद होना चाहिए। इसके बाद ये बेसिकली करते क्या है, ये गवर्नमेंट को लीगल मैटर्स के ऊपर एडवाइस देते हैं। He is the chief legal adviser of the government of India. इसके अलावा गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट करते हैं, यूनियन गवर्नमेंट की बात कर रहा हूं मैं, सेंट्रल गवर्नमेंट की बात कर रहा हूं। सेंट्रल गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट करते हैं, हाई कोर्ट्स के अंदर रिप्रेजेंट करते हैं, supreme court के अंदर रिप्रेजेंट करते हैं, और ये प्राइमरी लॉयर होते हैं हाई कोर्ट्स और सुप्रीम कोर्ट्स के अंदर भारत सरकार के प्राइमरी लॉयर ये होते हैं। हालांकि supreme court यहाँ पर मेजरली आएगा, तो याद रखिएगा प्राइमरी लॉयर होते हैं supreme court of इंडिया के अंदर। नेक्स्ट पॉइंट की हम बात करते हैं आगे, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। इन्हें अपॉइंट कौन करता है? तो जो अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया है, he is appointed by the president. हमारे देश के जो राष्ट्रपति हैं वो इन्हें अपॉइंट करते हैं। He must be a person is qualified to be appointed a जज ऑफ द supreme court. देखिए supreme court के जज बनने के लिए जो सारी क्वालिफिकेशंस चाहिए थी वही सारी क्वालिफिकेशंस चाहिए होती है अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया बनने के लिए। सेम क्वालिफिकेशंस यहाँ पर दी गई है, आप अगेन ये पढ़ सकते हैं, जैसे कि he must be a citizen of India and must have been a जज of some high court for 5 years या advocate of some high courts for the 10 years. या तो क्या होना चाहिए, या तो किसी हाई कोर्ट्स के अंदर वो 5 साल तक जज के पद पर बने रहने चाहिए, या 10 साल तक एडवोकेट का पदभार संभाला हो, या प्रेसिडेंट की नजर में एमिनेंट जूरिस्ट हो, तो भी वो हमारे देश के अटॉर्नी जनरल बन सकते हैं। सेम पॉइंट की अगर बात की जाए कि इनका जो टर्म है वो फिक्स नहीं है, याद रखिएगा कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा फिक्स नहीं किया गया है, प्रेसिडेंट डिसाइड करते हैं इनका टर्म, तो संविधान के द्वारा कोई टर्म फिक्स यहां पर नहीं किया गया है। The constitution does not contain the procedure and grounds of his और हर रिमूवल, इनके रिमूवल का भी कोई ग्राउंड नहीं दिया गया है, ठीक है, ये काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। प्रेसिडेंट के प्लेजर तक ये काम करते हैं, दैट मींस प्रेसिडेंट इन्हें किसी भी टाइम पे इनकी पोस्ट से रिमूव कर सकते हैं, कोई फिक्स टेन्योर नहीं है, कोई भी एक टेन्योर का ऐसा कह सकते हैं कि कोई सिक्योरिटी नहीं है इनके, प्रेसिडेंट किसी भी टाइम पे इन्हें रिमूव कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट की हम बात करते हैं, ये अगर इन्हें अपना रेजिग्नेशन देना है ऑब्वियसली किसे देंगे, राष्ट्रपति जी को ही देंगे। अगर राष्ट्रपति जी रिमूव कर सकते हैं तो अपना रेजिग्नेशन भी किसको देते हैं, राष्ट्रपति जी को ही देते हैं।
इसके अलावा इनका जो सैलरी है या दूसरी चीज़ें वो भी फिक्स एग्जैक्टली नहीं है संविधान के अंदर, राष्ट्रपति जी डिसाइड करते हैं, प्रेसिडेंट डिसाइड करते हैं सारी चीज़ें जो मैक्सिमम है इनकी। जिस तरीके से गवर्नर के बारे में मैंने आपको बताया था कि उनका भी सब कुछ राष्ट्रपति जी फिक्स करके रखते हैं, उन्हीं के ऊपर डिपेंड करता है, टेन्योर की सिक्योरिटी नहीं है। सेम अटॉर्नी जनरल जी के साथ भी होता है। तो ये पॉइंट याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट इसमें आ जाते हैं जिसको लेकर कई बार क्वेश्चन पूछा गया है, वो है इनके पावर्स को लेकर। सबसे पहली बात, the attorney general has the right to audience in all courts in the territory of India. Bharat के अंदर जितनी भी कोर्ट्स हैं हमारी, सारी कोर्ट्स के अंदर इनको अधिकार होता है हियरिंग करने का। काफी इंपॉर्टेंट, हियरिंग का मतलब ये है कि उन कोर्ट्स में जाके बैठ सकते हैं, इनको अधिकार होता है, जो भी हियरिंग हो रही है उसको सुनने का सारा अधिकार इनको होता है। किसको होता है? अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया को, किसी भी कोर्ट में जाकर। उसके बाद he she has the right to speak and to take part in the proceedings of the both house of the parliament और their joint sitting and any committee of the parliament of which he she may be named a member but without a right to vote. काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा। देखिए यहां पर क्या कहा जा रहा है, उन्हें अधिकार है, वो लोकसभा के अंदर भी बोल सकते हैं, राज्यसभा के अंदर भी बोलने का अधिकार है अटॉर्नी जनरल को। बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इवन ज्वाइंट सिटिंग को भी अटेंड कर सकते हैं और ज्वाइंट सिटिंग के अंदर भी ये बोल सकते हैं, बोल सकते हैं, बट ये वोट नहीं दे सकते, वोट देने का अधिकार इनके पास नहीं होता है। काफी इंपॉर्टेंट है। और इवन ये भी किया जा सकता है कि पार्लियामेंट की किसी कमेटी के मेंबर के रूप में भी इनका नाम दिया जा सकता है, ये मेंबर बन सकते हैं, बोल सकते हैं, पर ये वोट नहीं कर सकते। याद रखिएगा, वोट देने का अधिकार इनके पास नहीं होता है। अगर कोई क्वेश्चन बना अटॉर्नी जनरल से, तो आई एम हंड्रेड परसेंट श्योर ये इसी पॉइंट से बनने वाला है, बिकॉज काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देखिए इसके अलावा दोनों हाउस, पार्लियामेंट के दोनों हाउस में बोलने का अधिकार अटॉर्नी जनरल के अलावा मिनिस्टर्स को भी होता है, तो ये पॉइंट भी याद रखिएगा, मिनिस्टर्स के पास भी राइट होता है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट की बात करें, ही और she enjoys all the privilege and immunities that are available to the member of a parliament. जब अगर वो किसी कमेटी के मेंबर हैं तो उनके पास वो सारे प्रिविलेजेस होते हैं जो कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के पास होते हैं, याद रखिएगा। और अभी हमारे जो अटॉर्नी जनरल है वो है आर वेंकट रमानी। बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है, इस तरह के क्वेश्चन पूछे भी गए हैं, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट जो पोस्ट है वो है solicitor general of India. He is the second highest law officer of India. जैसे सबसे पहले हमारे हाईएस्ट लॉ ऑफिसर होते हैं attorney general of India, second highest law officer होते हैं सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया। अब देखिए इनको अपॉइंट कौन करता है, ये काफी बार क्वेश्चन पूछा गया और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इन्हें अपॉइंट करता है अपॉइंटमेंट कमेटी ऑफ कैबिनेट। ये कमेटी है कैबिनेट की, अपॉइंटमेंट कमेटी ऑफ कैबिनेट, जिसके अंदर अगर जो चेयरमैन की बात की जाए वो कौन होते हैं, वो हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर होते हैं। और यही कमेटी अपॉइंट करती है हमारे देश के सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया को। इनका जो टेन्योर होता है कि कितने साल तक ये इस पद पर बने रहते हैं, टेन्योर यहाँ पर इनका होता है तीन साल का। याद रखिएगा, ये भी पूछा गया है कितना पीरियड होता है इनका, तीन साल का पीरियड होता है। अब इस पोस्ट के बारे में संविधान में कहीं नहीं लिखा गया है, it's not a constitutional post, ये संवैधानिक पोस्ट नहीं है, ये एक स्टैट्यूटरी पोस्ट है। मतलब हमारे पार्लियामेंट ने एक कानून के द्वारा एक कानून को पारित करके इस पोस्ट को बनाया है। अब ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है। ये भी क्या करते हैं, ये लीगल मैटर्स के ऊपर हमारी यूनियन गवर्नमेंट को एडवाइस करते हैं। सो बहुत इंपॉर्टेंट पोस्ट है। मुझे बताइएगा अभी करंटली हमारे सॉलिसिटर जनरल कौन है। चलिए अब आगे हम इंपॉर्टेंट कमिटीज की बात करते हैं, इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज को स्टार्ट कर लेते हैं। अब यहां पर हम बात करते हैं सबसे पहले एडवोकेट जनरल ऑफ स्टेट की। देखिए एडवोकेट जनरल ऑफ स्टेट क्या होते हैं, जिस तरीके से हमारे अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया होते हैं उसी तरीके से हमारे एडवोकेट जनरल ऑफ स्टेट भी होते हैं हर राज्य के लिए। हर राज्य को वो लीगली रिप्रेजेंट करते हैं। जैसे अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया पूरे गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट कर रहे थे, भारत सरकार को, वैसे ही हर राज्य को High Court के अंदर और supreme court में अगर लीगली रिप्रेजेंट करना है तो उन्हें रिप्रेजेंट करने का काम करते हैं advocate general of India. Article 165 इनकी बात करता है, मैंने ऑलरेडी मार्किंग करके रखी है जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है उस पर। याद रखिएगा स्टेट के हाईएस्ट लॉ ऑफिसर होते हैं। अगर ये क्वेश्चन पूछ लिया जाए आपसे कि राज्यों के अंदर, स्टेट्स के अंदर जो हाईएस्ट लॉ ऑफिसर होते हैं वो कौन होते हैं, तो याद रखिएगा advocate general of India highest law officer होते हैं स्टेट के अंदर, और attorney general of India highest law officer होते हैं कहां पर, ये होते हैं सेंटर के अंदर। इन्हें अपॉइंट कौन करता है? ऑब्वियसली अगर स्टेट के हैं तो इन्हें गवर्नर ही अपॉइंट करते हैं। काफी इंपॉर्टेंट है। इनके अब इस पोस्ट के लिए जो क्वालिफिकेशन होती है वो क्या होती है, वो सेम होती है High Court के जज बनने के लिए। जैसे 10 साल तक अगर आपने कहीं पर किसी ऐसी पोस्ट पर रहे हैं जो कि कानून से संबंधित है, या 10 साल तक आप एडवोकेट रहे हैं, तो आप इस पोस्ट के लिए आप एलिजिबल होते हैं। आप क्या कह सकते हैं कि अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया के बाद किसी राज्य में सबसे इंपॉर्टेंट पोस्ट मानी जाती है वो होती है एडवोकेट जनरल ऑफ इंडिया। हालांकि दोनों चीजें अलग अलग है, याद रखिएगा। अटॉर्नी जनरल की जब हम बात करते हैं तो वो पूरा का पूरा सेंट्रल से रिलेटेड है, और एडवोकेट जनरल की जब हम बात करते हैं तो वो पूरा का पूरा रिलेटेड है किस चीज से, हमारे स्टेट से। इसकी क्वालिफिकेशन सेम ही है, यहाँ पर लिखा हुआ है टेन ईयर्स और been advocate of high court for ten years, या तो हाई किसी High Court के अंदर दस साल तक एडवोकेट रहे हो, या कोई जुडिशियल ऑफिस होल्ड करके रखा हो इन्होंने दस साल तक। चलिए इसके बाद हम बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज के बारे में। इसमें सबसे पहले आता है भारत का वित्त आयोग, जिसे हम फाइनेंस कमीशन के नाम से जानते हैं। आर्टिकल 280 बात करता है भारत के वित्त आयोग की, जिसकी स्थापना हर पांच साल में हमारे देश के राष्ट्रपति करते हैं, याद रखिएगा प्रेसिडेंट करते हैं इन एवरी फाइव ईयर। कई बार ये क्वेश्चन के अंदर या एग्जाम्स के अंदर एक क्वेश्चन पूछा गया कि वित्त आयोग की स्थापना कितने साल बाद की जाती है, कौन करते हैं, तो हमारे देश के राष्ट्रपति करते हैं। अब सवाल ये उठता है कि फाइनेंस कमीशन का काम क्या होता है। बेसिकली सेंट्रल गवर्नमेंट को एडवाइस देता है, एडवाइस देता है रेवेन्यू के केसेस में कि जो रेवेन्यू है उसका डिस्ट्रीब्यूशन किस तरीके से किया जाना चाहिए, टैक्स का डिस्ट्रीब्यूशन किस तरीके से किया जाना चाहिए, सेंट्रल और स्टेट के बीच में जो टैक्स का डिस्ट्रीब्यूशन है, रेवेन्यू का डिस्ट्रीब्यूशन है, वो किस तरीके से किया जाना चाहिए। इसके अलावा हमारे देश में आपको याद होगा मैंने एक फंड के बारे में आपको बताया था जो कि आर्टिकल 266 के अंदर आता है, consolidated fund of India. Consolidated fund of India से किस राज्य को कितना पैसा देना है इसके लिए भी एडवाइस करता है हमारा वित्त आयोग। याद रखिएगा बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और अभी हमारे देश में 15वां वित्त आयोग चल रहा है, फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन चल रहा है, जिसका जो कार्यकाल होने वाला है, जो टेन्योर होने वाला है, वो 2020 से लेके 2025 तक होने वाला है ना। ये छोटा सा पॉइंट है, याद रखिएगा। अब इसमें क्वेश्चन जिस तरीके के पूछे जाते हैं, जैसे ये पूछा जाता है कि इसमें टोटल कितने मेंबर्स होते हैं, तो याद रखिएगा इसमें टोटल 5 मेंबर्स होते हैं, जिसमें हमारे एक चेयरमैन होते हैं और 4 अदर मेंबर्स होते हैं। जैसे अभी हमारे चेयरमैन है N K Singh, fifteenth finance commission के जो चेयरमैन है वो एन के सिंह है। और पहले फाइनेंस कमीशन के जो चेयरमैन थे उनका नाम भी याद रखिएगा, बहुत बार पूछा गया है, उनका नाम था के सी नियोगी। और इस फाइनेंस कमीशन को 1951 के अंदर सेटअप किया गया था। ओके, तो ये कुछ छोटे-छोटे पॉइंट्स हैं, ये आपको ध्यान रखना है। अब जो चेयरमैन होते हैं और जो अदर मेंबर्स होते हैं उनका क्वालिफिकेशन अलग-अलग होता है। जैसे चेयरमैन की अगर बात की जाए the chairman of the commission is selected from the among person who have experience in public affairs. ऐसा पर्सन जिसको पब्लिक अफेयर्स के अंदर एक्सपीरियंस हो, उसमें से किसी एक व्यक्ति को चुना जाता है या उसी में से एक पर्सन को जो है वो चेयरमैन चुन लिया जाता है। इसके अलावा जो 4 अदर मेंबर्स होते हैं उनके लिए कुछ अलग-अलग एजुकेशन, या एजुकेशन तो नहीं बोलूंगा मैं, उनके लिए जो क्वालिफिकेशन का एरिया वो अलग होता है। जैसे आर और हैव बीन और are qualified to be appointed as जज ऑफ द supreme court, या तो वो supreme court या High Court के जज अपॉइंट होने के लायक हो। बेसिकली High Court है यहाँ पर, supreme court नहीं है, High Court के जज अपॉइंट होने के लायक हो। Have special knowledge in the finance and accounts of the government, या तो उनको फाइनेंस का स्पेशल नॉलेज हो, अकाउंट्स के अंदर स्पेशल नॉलेज हो, मतलब इकोनॉमिस्ट भी अगर है तो ये इस कमीशन के अंदर वो सदस्य बन सकते हैं। इसके अलावा have had wide experience in financial matters and in administration, financial matters के अंदर और एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर अगर उन्हें बहुत ज्यादा नॉलेज है, मतलब कोई आईएएस अधिकारी भी इस कमीशन के अंदर इसका मेंबर बन सकता है। इसके अलावा have special knowledge of economics, economics का अगर स्पेशल नॉलेज है, बेसिकली अगर कोई बहुत बड़ा इकोनॉमिक्स का ज्ञाता है, कोई इकोनॉमिस्ट है, तो भी वो इस कमीशन का मेंबर बन सकता है। डिस्क्वालिफिकेशन के भी ग्राउंड्स मैं आपको बता देता हूं, हालांकि, अ, पूछे जाने के चांसेस कम है, बट स्टिल याद रखिएगा, मेंबर्स में भी disqualified if they are founded to be unsound mind, अगर वो अनसाउंड माइंड के फाइंड के पाए गए हैं, मतलब दिमागी हालत उनकी ठीक नहीं है, या इसके अलावा उन्होंने कोई ऐसी चीज कमिट करी है जो कि सही नहीं है, कोई हीनियस क्राइम करा, हीनियस एक्ट करते हुए पाए गए हैं, तो ऐसी कंडीशन के अंदर उन्हें डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है। तो याद रखिएगा फाइनेंस कमीशन काफी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा अब हम बात करते हैं यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन की। ये भी एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज है। यूपीएससी आप सभी जानते हैं, आप जिस एग्जामिनेशन को देने जा रहे हैं CDS का एग्जामिनेशन, वो भी यूपीएससी कंडक्ट करवाता है। इसके अलावा यूपीएससी बहुत सारे एग्जामिनेशंस कंडक्ट करवाता है, एनडीए का एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाता है, सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन को कंडक्ट करवाता है। इन बिगर एग्जामिनेशंस के अलावा भी बहुत सारे एग्जामिनेशंस को यूपीएससी कंडक्ट करवाता है। दैट्स वाई इस बॉडी को जानना बहुत ज्यादा जरूरी है, बिकॉज एग्जामिनेशन के अंदर इसके क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। तो याद रखिएगा आर्टिकल 315 से लेके आर्टिकल 323 तक यहां पर यूपीएससी के बारे में और स्टेट पीसीएस के बारे में बात की गई है। क्लियर है? इसको किस पार्ट में डिफाइन किया गया है? पार्ट याद रखिएगा, अगर मैं पार्ट की बात करूं तो पार्ट 14 यूपीएससी के बारे में बात करता है, है ना। पार्ट्स भी कई बार पूछ लिए जाते हैं कि किस पार्ट के अंदर है, तो पार्ट 14 यूपीएससी की बात करता है। जनरली संविधान के अंदर ऐसे डिफाइन नहीं है कि इसमें कितने मेंबर्स होंगे, पर जनरली 9 से 11 मेंबर्स के बीच में होते हैं। राष्ट्रपति डिसाइड करते हैं बेसिकली कि कितने मेंबर्स होंगे, संविधान में कहीं लिखा नहीं है ऐसा, बट जनरली 9 से 11 मेंबर्स के बीच में होते हैं। और जो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया होते हैं वही इसके मेंबर्स को और इसके चेयरमैन को अपॉइंट करते हैं। क्वेश्चन अगर पूछा गया तो वो इसी तरीके से पूछा जाता है कि यूपीएससी के मेंबर्स को, चेयरमैन को कौन अपॉइंट करता है, तो यूपीएससी के मेंबर्स को और चेयरमैन को दोनों को ही प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ही अपॉइंट करते हैं। अगर उन्हें रेजिग्नेशन देना है तो रेजिग्नेशन भी वो किसे देंगे, भारत सरकार के राष्ट्रपति को ही देंगे। याद रखिएगा, क्लियर है। नेक्स्ट पॉइंट की हम बात करते हैं, इनका टर्म ऑफ ऑफिस कितना होता है। तो टर्म ऑफ ऑफिस याद रखिएगा 6 इयर्स और till the age of the 65 years, whichever is earlier. Normally जो होता है या तो 6 साल कंप्लीट करेंगे या 65 ऑफ ईयर्स एज कंप्लीट हो जाए, दोनों में से जो भी चीज पहले हो जाए यही इनका कार्यकाल होता है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, याद रखिएगा। आगे हम बात करते हैं क्या रीअपॉइंट किया जा सकता है? नहीं, रीअपॉइंट नहीं किया जा सकता है। यहां पर अगर कोई मेंबर है, मेंबर का टेन्योर पूरा हो गया है, तो वो सिर्फ और सिर्फ चेयरमैन के लिए रीअपॉइंट हो सकता है, या फिर वो रीअपॉइंट किया जा सकता है अदर जो स्टेट कमीशंस होते हैं, स्टेट कमीशंस के चेयरमैन के लिए, अध्यक्ष के लिए। पर अगर आप बात करें कि यूपीएससी के चेयरमैन को क्या वापस रीअपॉइंट किया जा सकता है, तो नहीं किया जा सकता। इसलिए लिखा है यहां पर ineligible for reappointment to that office, वो इनएलिजिबल होते हैं। बट हाँ, अगर मेंबर है तो मेंबर क्या बन सकता है, चेयरमैन बन सकता है, या अदर स्टेट पीसीएस के अंदर वो चेयरमैन बन सकते हैं। मेंबर्स की बात कर रहा हूं मैं, बट जो चेयरमैन है वो वापस रीअपॉइंट नहीं हो सकते, ना ही किसी गवर्नमेंट पोस्ट को आगे जाके होल्ड कर सकते हैं। ये भी काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसके बाद रिजिग्नेशन मैं आपको बता चुका हूं, ये हमारे देश के राष्ट्रपति को अपना रिजिग्नेशन देते हैं। इसके अलावा अगर इनको रिमूव करना है, इनका सस्पेंशन करना है, तो वो भी हमारे देश के राष्ट्रपति के हाथ में ही होता है। जो सैलरी दी जाती है, जो एक्सपेंसेस दिए जाते हैं, वो सारे के सारे हमारे देश के कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से दिए जाते हैं, भारत सरकार की संचित निधि से दिए जाते हैं। मतलब यहां पर हम बात कर रहे हैं आर्टिकल 266 की। और अपनी जो रिपोर्ट्स होती है यूपीएससी कमीशन किसको सबमिट करता है, डायरेक्टली पार्लियामेंट में सबमिट नहीं करता है, वो सबमिट करते हैं देश के राष्ट्रपति जी को, और राष्ट्रपति जी फिर इस रिपोर्ट को पार्लियामेंट में रखते हैं। तो ये कुछ पॉइंट्स है, काफी इंपॉर्टेंट है। देखिए बहुत डिटेल में नहीं जाना है, बिकॉज जिस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो सारे पॉइंट्स मैं आपको यहां पर करवा रहा हूं।
आगे हम बात करें, जिस तरीके से हमारा यूपीएससी होता है उसी तरीके से हमारा स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन भी होता है। ये भी आर्टिकल 315 के अंदर ही है और पार्ट 14 के अंदर ही आता है। अब कुछ चीजें इसमें अलग है। अब जैसे अपॉइंटमेंट कौन करता है इसके मेंबर्स का, इसके मेंबर्स को अपॉइंट करते हैं गवर्नर। याद रखिएगा, भले ही अपॉइंटमेंट जो है वो गवर्नर करते हैं, बट इसके मेंबर्स को अगर रिमूव करना है तो रिमूव सिर्फ प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ही कर सकते हैं। ये छोटी सी बात है और ये कई बार पूछी जाती है। इनका जो टर्म ऑफ ऑफिस होता है उसमें एक स्लाइटली सा चेंज है। वहां पर 65 ईयर्स एज थी, यहां पर कितनी हो जाती है, 62 ईयर्स हो जाती है। बस ये याद रखना है आपको। और 6 साल तो सेम ही रहता है, और जो एज हो जाती है वो कितनी हो जाती है, 62 ईयर्स हो जाती है। क्या रीअपॉइंट हो सकते हैं? नहीं, ये रीअपॉइंट नहीं हो सकते हैं। बट हाँ, अगर इनमें से कोई जो मेंबर है, इनका कोई मेंबर है, अगर वो अध्यक्ष बन रहा है तो वो अध्यक्ष बन सकता है, चेयरमैन बन सकता है, या इवन कोई मेंबर जो कि स्टेट पीसीएस का मेंबर था वो अगर यूपीएससी का मेंबर बन रहा है या चेयरमैन बन रहा है तो वो बन सकता है, बट ऐसे नॉर्मली ये रीअपॉइंट नहीं हो सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट, ये अपना रेजिग्नेशन किसे देते हैं? रेजिग्नेशन ये अपना गवर्नर ऑफ द स्टेट्स को देते हैं। जिस राज्य के गवर्नर ने इन्हें अपॉइंट किया है या उन्हें ही अपना रेजिग्नेशन देते हैं। बट अगर इन्हें रिमूव करना है, याद रखिएगा रिमूव कौन कर रहा है, हमारे देश के राष्ट्रपति जी ही कर सकते हैं। और ये अपनी रिपोर्ट्स किसको देता है कमीशन? ये गवर्नर को देता है। गवर्नर के पास से रिपोर्ट आती है और उसके बाद गवर्नर जो है वो स्टेट लेजिस्लेचर के ऊपर ये रिपोर्ट को रखते हैं। तो दोनों में डिफरेंस याद रखिएगा, यूपीएससी अपनी रिपोर्ट्स प्रेसिडेंट को देता है और स्टेट पीसीएस अपनी रिपोर्ट्स किसको देता है, वो अपनी रिपोर्ट्स देता है गवर्नर को। ये काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसके अलावा जॉइंट स्टेट कमीशंस भी होते हैं। देखिए कई बार क्या होता है कि दो राज्य आपसी सहमति से अपना एक कमीशन बना लेते हैं, जिसे कहा जाता है जॉइंट स्टेट सर्विस कमीशन। इनका मेजरली काम क्या होता है कि ये वेरियस एग्जामिनेशंस को पब्लिश करते हैं, बट जॉइंटली करते हैं, जैसे अलग अलग नहीं होता है। मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कौन से राज्य के अंदर जॉइंट सर्विस कमीशन है, जल्दी बताइएगा, काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आगे बात करें, इसमें जो मेंबर्स का अपॉइंटमेंट किया जाता है वो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया करते हैं, यहां पर गवर्नर नहीं करते हैं। भले ही जॉइंट, भले ही ये स्टेट का कमीशन है, बट स्टिल यहां पर जो अपॉइंटमेंट किया जाता है वो प्रेसिडेंट के द्वारा किया जाता है। और ऑब्वियसली रिमूवल भी कौन करेंगे, प्रेसिडेंट ही यहां पर करते हैं। इसके बाद टर्म ऑफ ऑफिस कितना होता है, यहां पर सेम होता है जिस तरीके से स्टेट के अंदर था, 6 इयर्स और 62 इयर्स जो भी पहले आ जाए। ये रीअपॉइंटमेंट इनका हो सकता है क्या? बिल्कुल नहीं हो सकता है। पर हाँ, अगर ये मेंबर चेयरमैन बनना चाहे तो वो बन सकता है, और अगर joint state public joint state public commission के जो मेंबर्स हैं या जो चेयरमैन हैं, अगर वो यूपीएससी के अंदर जा रहे हैं तो फिर वो जा सकते हैं, बट यहां पर ये रीअपॉइंट नहीं हो सकते हैं। काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। रिजिग्नेशन ये अपना किसे देते हैं? ऑब्वियसली प्रेसिडेंट को ही देते हैं, बिकॉज प्रेसिडेंट ही इन्हें यहाँ पर अपॉइंट कर रहे हैं, तो रिजिग्नेशन अपना प्रेसिडेंट को ही देते हैं। और रिपोर्ट्स किसको सबमिट करते हैं? ये अपनी जो रिपोर्ट्स हैं वो गवर्नर को सबमिट करते हैं। ऑब्वियसली स्टेट्स की बात कर रहे हैं, दो ही स्टेट्स हैं तो दोनों स्टेट्स में अगर अलग अलग गवर्नर हैं तो अलग अलग रिपोर्ट्स जाएगी दोनों स्टेट्स के अलग अलग गवर्नर के पास। याद रखिएगा, ये कुछ फैक्चुअल चीजें वो मैं आपको बता रहा हूं। अब इसके अलावा हम बात कर लेते हैं national commission for schedule caste की। इसमें बहुत डिटेल में नहीं जाना है, आपको सिर्फ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट ध्यान में रखना है। जैसे कि आर्टिकल 338 बात करता है, इसमें एक चेयरमैन होते हैं, वाइस चेयरमैन होते हैं और थ्री अदर मेंबर्स होते हैं, मतलब टोटल पांच मेंबर्स इसके अंदर होते हैं। टोटल मेंबर्स यहाँ पर कितने हो गए? टोटल पांच मेंबर्स इसके अंदर होते हैं। इसका जो टेन्योर होता है वो कितना होता है? हर तीन साल में कंसिस्ट होता है। क्या वापस से अपॉइंट किए जा सकते हैं? हाँ, फर्दर अपॉइंटमेंट के लिए एलिजिबल ये होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट की हम बात करते हैं कि ये क्वासी जुडिशियल बॉडी है और बेसिकली आपको खुद ही समझ में आ रहा होगा कि national commission for schedule caste है। शेड्यूल कास्ट को लेकर ये एक नेशनल कमीशन, एक आयोग जो है वो स्थापित किया गया है और संवैधानिक बॉडी है। इसी तरीके से national commission for schedule tribe है, इसका आर्टिकल याद रखिएगा बिकॉज आर्टिकल से रिलेटेड ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसका आर्टिकल है आर्टिकल 338 ए, इसमें भी पांच मेंबर्स होते हैं, चेयरमैन, वाइस चेयरमैन और थ्री अदर मेंबर्स, मतलब टोटल पांच मेंबर्स होते हैं। इसका भी जो टेन्योर है वो तीन साल का होता है। ये भी क्वासी जुडिशियल बॉडी है, मतलब अर्ध न्यायिक बॉडी है। अब क्वासी जुडिशियल बॉडी क्या होती है ये मैं आपको आगे वाले लेक्चर्स के अंदर बताऊंगा, बिकॉज जब हम इलेक्शन कमीशन पढ़ेंगे और इसके अलावा कुछ और मेजर कमीशन के बारे में जानेंगे, वो कमीशन क्वासी जुडिशियल ही है, है ना। तो याद रखना आप, मैं इसको काफी डिटेल में आपको बताने वाला हूँ। नेक्स्ट पॉइंट की हम बात करेंगे, बेसिकली ये क्या करते हैं कि हमारे देश में जहां जहां भी शेड्यूल्ड ट्राइब्स है, कहीं उनके ऊपर अत्याचार तो नहीं हो रहे हैं, उनकी प्रॉब्लम्स क्या है, समस्या क्या है, ज़रूरतें क्या है, इसके ऊपर एक रिमोट रिपोर्ट बनाते हैं बेसिकली, और उन रिपोर्ट्स के बेसिस के ऊपर फिर हमारी जो केंद्र सरकार है, अगर राज्य सरकार भी है तो उन रिपोर्ट के बेसिस के ऊपर फिर कानून बनाती है और फर्दर एक्शंस लेती है। तो ये पॉइंट याद रखिएगा। और इनके पास सिविल कोर्ट्स के पावर होते हैं, जो पावर सिविल कोर्ट के पास होते हैं, क्रिमिनल कोर्ट्स के पावर नहीं होते इनके पास। नहीं, क्रिमिनल कोर्ट्स के पावर क्या होते हैं कि वो किसी को भी सजा दे सकते हैं कि पांच साल की सजा सुना दी है, छह साल की सजा सुना दी है, बट इनके पास जो पावर होते हैं वो सिर्फ और सिर्फ होते हैं सिविल कोर्ट्स के। नेक्स्ट पॉइंट की हम बात करते हैं, नेक्स्ट हमारा national commission for backward classes. याद रखिएगा, मुझे ये बताइएगा कौन से संवैधानिक संशोधन के द्वारा बैकवर्ड क्लास को संवैधानिक दर्जा दे दिया गया था ना, मैंने बताया है आपको लास्ट लेक्चर में बताया। चलिए इसका आर्टिकल की बात करें, 338 बी आर्टिकल है, इसमें भी पांच मेंबर्स होते हैं, सारी चीजें सेम है, टोटल पांच मेंबर्स होते हैं, टेन्योर थ्री इयर्स होता है, further appointment, yes further appointment होता है। बेसिकली किसके लिए काम करते हैं?
Educationally and socially backward classes की जो कंप्लेंट्स होती है उसको एग्जामिन करते हैं, उसके ऊपर फर्दर एक्शंस भी लिया जाता है कई बार, और इनके पास भी सिविल कोर्ट के पावर होते हैं। तो ये पॉइंट्स याद रखिएगा। अब एक पॉइंट ये मन में आता है कि जो तीनों ही कमीशंस हैं, चाहे हम बात कर रहे हैं एसटी कमीशन, कमीशन, एससी कमीशन या ओबीसी कमीशन, इनके मेंबर्स को अपॉइंट कौन करता है? ये क्वेश्चन कई बार बहुत सारी वेरियस एग्जामिनेशन के अंदर पूछा गया है। तो याद रखिएगा जितने भी मेंबर्स होते हैं इन तीनों ही कमीशंस के, इनके मेंबर्स को, इनके चेयरमैन को अपॉइंट करते हैं प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। याद रखिएगा ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मैं यहां पर लिख देता हूं ताकि आगे आपको ये चीज ध्यान रहे कि जो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया होते हैं, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया यही अपॉइंट करते हैं। मैं तीनों कमीशंस की बात कर रहा हूं, तीनों कमीशंस के चेयरमैन को, मेंबर्स को प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, भारत सरकार के जो हमारे राष्ट्रपति जी हैं वही अपॉइंट करते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे, ये सारे इंपॉर्टेंट कमीशंस थे जो आज हमने पढ़े हैं, इनके बारे में ध्यान रखिएगा और इनसे क्वेश्चन पुनः पूछे जाने के चांसेस सबसे ज्यादा होते हैं। चलिए मैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर के अंदर मिलता हूं, आप सभी अपना ध्यान रखिएगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।